नमस्कार। होली का त्यौहार रंगों का त्यौहार होता है। सर्दियां जब विदा ले रही होती हैं और वसंत ऋतु की छटा चारों तरफ देखी जा सकती है। नई पत्तियां, नई कोपलें, फूलों के साथ प्रकृति श्रृंगार कर रही होती है। होली का पर्व प्रकृति का पर्व माना जाता है, फसल पकने का त्यौहार माना जाता है। क्या है Holi Parv का लोक महत्व, क्या है इसके वैज्ञानिक और प्राकृतिक आधार, इस सब पर बातचीत करेंगे। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं स्वामी योगेश्वरानन्द सरस्वती। स्वामी जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम में।
बहुत बहुत धन्यवाद जी, धन्यवाद।
तो आज हम होली पर बातचीत के लिए इकट्ठा हैं कि आ, होली का लोक महत्व क्या है, क्या इसके पीछे की कहानी है और जिस तरह से मौसम में बदलाव आता है, कहते हैं जब सर्दियां जा रही हैं और वसंत ऋतु का आगमन होता है तब हम होली का त्यौहार मनाते हैं, तो इसके जो इसका जो प्राकृतिक आधार है इसके बारे में बताइए।
बस जी। होली का जैसे अभी आपने बताया कि वसंत ऋतु में क्या होता है, पहले तो पत्ते झड़ चुके होते हैं और फिर नई नई कोपलें बढ़िया, फिर धीरे धीरे फूल आते हैं और तितलियां मंडरा रही हैं और इतना सुहाना सुहावना वातावरण होता है, ऐसा लगता है कि प्रकृति स्वयं ही उत्सव मना रही है।
जी। जी। हम्म।
और ऐसा उत्सव कि जिसमें स्वयं ही अंदर से बड़ी भावनाएं जन्म लेती हैं, एक उल्लास होता है।
जी।
क्यों? ठंड से ठिठुर रहे होते थे, परेशानियां थीं, लेकिन अब धीरे धीरे वातावरण बदला। व्यक्ति के अंदर से जैसे ना एक इतने कहते हैं कि अंगड़ाई आने लगी, यौवन वापस खड़ा होने लगा, जिनके शरीरों में दर्द थे वो दर्द ठीक होने लगे, बीमारियां ठीक होने लगी।
जी।
और ऐसी अवस्था में एक चुनाव किया गया कि एक विधिवत उत्सव मनाया जाए जिसका नाम दिया गया है होली।
जी।
होली वसंतोत्सव, रंगों का उत्सव मनाया है।
बिल्कुल।
तो इस तरह से ये बड़ा ही सुहावना, बड़ा ही पवित्र, बहुत आ,
और जो एक और लोक कथा है, ये लोक कथा है या इस तरह से भी देखें कि जब ये होली का त्यौहार होता है, यही जब गेहूं की फसल तैयार हो रही होती है, फसल पकता है, तो जो किसान के घर पे धन भी आता है, अन्न भी आता है, तो फसल पकने के उत्सव के तौर पे इसे खास तौर पर मनाया गया।
जी। हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। जी जी। हाँ जी, हाँ जी। फसल पकती है, अभी तो मैं देखता हूँ कि फसलें काफ़ी लेट पक रही हैं, लेकिन मैंने छोटेपन से देखा है कि जौ जौ की बालियां जब पक अधपकी होती थी, उन अधपकी बालियों के साथ साथ ये इस उत्सव का महत्व था।
जी। हम्म हम्म। हम्म। जी।
और इस उत्सव का महत्व क्या था, मैं अभी जोड़ता हूं इसको। एक कहानी इसके पीछे चली आ रही है पूरा प्राचीन सनातन यानी कि जो हमारी पौराणिक कथाओं के साथ में, पर उस कहानी को तो सबने सुना है कि होलिका प्रहलाद को लेकर के अग्नि में बैठ गई, कुछ इस तरह की भावनाएं ये सब इसमें जुड़ी हैं।
जी। हम्म।
परंतु इसको हम ऐसे देखेंगे कि होलिका एक करेक्टर है, होलिका एक करेक्टर है, वो राग, द्वेष, ईर्ष्या, वैमनस्य, क्रोध आदि की भावनाओं से भरा हुआ है और जो इन भावनाओं से भरा होता है वो स्वयं ही जल करके भस्म हो जाता है।
जी। जी। जी, तो यहाँ पर वो जो होलिका की कहानी है वो भी आती है।
हाँ, वही उसी को मैं बता रहा हूं।
जी।
अब कोई महिला है जो जिसके बारे में बताया जाता है कि होलिका जल गई, यद्यपि अगर हम वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखें कि अग्नि का स्वभाव जो है ना तो पहले बदला ना ही अभी बदलने वाला है।
जी। हम्म।
अग्नि पहले भी अग्नि थी और वो आज भी अग्नि है।
हम्म।
प्रहलाद हो या मैं हूं या कोई भी व्यक्ति हो, अग्नि में बैठने के बाद वो अपना स्वभाव बदलने वाली नहीं है।
हम्म। जी।
इसको हमने अच्छाई और बुराई इनको जोड़ करके हमने तैयार किया है, क्योंकि जहां उपासक व्यक्ति है, साधना करने वाला है, पवित्रता से भरा हुआ है, परोपकार से भरा हुआ है, ईश्वर भक्ति से भरा हुआ है, कहते हैं कि वो किसी बुरे व्यक्ति की संगत में भी अगर रहे तो उसका बाल बांका नहीं होता।
जी। जी।
तो इस तरह से प्रहलाद को जो हमने नाम दिया है ये कि भाई बुराई के साथ में बैठने के बाद भी वो तो बच गया, क्योंकि ये सधा हुआ है, योगनिष्ठ है, और वो जो क्रोध से युक्त है वो जल करके भस्म हो गया।
और मैं ज़रूर चाहूँगी कि आप हमारे दर्शकों को ये जो प्रहलाद की कहानी है होली से जुड़ी हुई, होलिका दहन से जुड़ी हुई, वो एक बिल्कुल, अ, संक्षेप में सुनाएं।
जी, बस संक्षेप में यही है कि होलिका इसको प्रहलाद को नहीं चाहती थी और बड़ी चिढ़ती रहती थी, परेशान होती रहती थी।
जी।
इसके पिता भी नहीं चाहते थे और पिता ने आदेश दिया कि इसको मार देना चाहिए।
हम्म। जी।
कई बार ऊपर से गिराया प्रहलाद को, कहते हैं वो भगवान की, भगवान ने उसकी रक्षा की, दैवी शक्तियों ने उसका साथ दिया।
हम्म। हम्म।
जो साधनानिष्ठ होता है, जो भक्त होता है, उसका दैवी शक्तियां सहारा बन जाती हैं और किसी ना किसी रूप में उसको संभाल लेती हैं।
हम्म। हम्म।
ठीक इसी प्रकार से आ, होलिका को कहा कि बहन ऐसा कर, अब तू इसको संभाल। बोले चिंता मत करो, इसको तो मैं देख लूंगी। कहते हैं कि वो जो कहानी कहती, जो मैंने बचपन से पढ़ी है कि होलिका क्या हुआ कि इसको अग्नि में मतलब लकड़ियां चयन की और उसमें लेकर के बैठ जाती छोटे से बच्चे को।
जी। और होलिका को ये आशीर्वाद था कि वो अग्नि में नहीं जलेगी।
ऐसा हाँ कहते हैं कि उसमें कुछ ऐसी शक्तियां होंगी, पर स्वभाव तो आएगा, स्वाभाविक है। परंतु फिर भी आ, कहते हैं कि होलिका तो जल गई, नष्ट हो गई, और अगर श्राप या सॉरी आशीर्वाद अगर उसके ऊपर है तो जलना नहीं चाहिए था।
जी। हम्म।
तो लेकिन वो बुराइयों का प्रतीक है, और हमारा जो ये क्या नाम है इसका, प्रहलाद, ये अच्छाइयों का प्रतीक है।
हम्म। जी।
तो हम अपने अंदर की बुराइयों को ध्वस्त कर दें और अच्छाइयों को जन्म दे दें, यही होली का पर्व का विशेष है।
और जो होलिका पर्व पर जो अ, अग्नि का विशेष महत्व है, अग्नि जलाते हैं और अपने घर से सभी लोग किस तरह से होलिका पर्व मनाते हैं, क्या सही तरीका है होलिका पर्व मनाने का, वो भी ज़रूर बताइए।
जी। हाँ, ये बहुत अच्छी, बहुत अच्छी बात है ये।
हुँ।
देखो, ये हमारा देश ऋषि मुनियों का देश है, पवित्र आत्माओं का देश है।
हुँ।
यहाँ पर वेदों का आविर्भाव हुआ, यहाँ उपनिषदों का आविर्भाव हुआ, यहाँ दर्शनों का आविर्भाव हुआ। ये ऐसे देश में हमारा जन्म हुआ है, बहुत, और पुण्यात्माओं ने जन्म लिया है। तो इस प्रकार से होली का तो पहले नहीं थी, क्योंकि ये इस तरह से नहीं था। पहले वसंत उत्सव मनाने की प्रक्रिया दूसरे ढंग की थी, उसमें होली जलाने का नहीं था।
जी।
उस समय थी याग, यज्ञ, बड़े-बड़े यज्ञों के आयोजन किए जाते थे, बड़े-बड़े बृहद यज्ञों के आयोजन किए जाते थे।
यज्ञ। हुँ।
और वो जो यज्ञों के आयोजन थे उसमें एक बहुत बढ़िया बात जुड़ी हुई थी। कहते हैं कि जहां अग्निहोत्र होता है, जहां यज्ञ होता है, वहां से नेगेटिविटी खत्म हो जाती है।
जी।
तो हमारे जो पूर्वज थे, ऋषि लोग थे, वेदों के अनुसार जीवन जिया करते थे।
हुँ।
तो क्या होता था, अग्नि में आहूत करने के लिए वे अन्न डालते थे, वनस्पतियां डालते थे, जड़ी बूटियां डालते थे, गुग्गुल, लोबान, चंदन और शुद्ध घी और सामग्री से अग्निहोत्र किया करते थे। और बड़े-बड़े, और इतना ही नहीं, जो बड़े-बड़े याग हुआ करते थे उसमें दूर दराज के जो लोग थे, ग्रामीणवासी और शहर के लोग, जो भी उस समय की स्थितियां रही होंगी, वे सब एक परंपरा के आधार पर, परंपरा के आधार पर अपने घर से कुछ ना कुछ लेकर के जाया करते थे।
हुँ। जी।
क्या लेके जाते थे? अच्छा भाई चलो यज्ञ हो रहा है, हम अपने घर से घी लेकर चलते हैं, थोड़ा सा चावल लेकर चलते हैं, तो कुछ ना कुछ लेकर के चलते हैं।
हुँ।
अब वो ये, वो तो हुआ याग, बड़े-बड़े यज्ञ, है ना, उस तरह से।
हुँ।
और जो यज्ञ का धुआं, यज्ञ की गैस जो तैयार होती थी, वो सर्दियों में जो पनप जाती हैं बीमारियां, जो रोगजनित विषाणु, उन सबको ध्वस्त करने का कार्य करते थे वो याग, यज्ञ।
हुँ। हुँ। जी।
अब वो तो बदल दिया, वो तो बदल दिया, उसको तो हटा दिया। अब हमने इस स्वरूप को ले लिया।
हुँ।
मैं अभी मेरठ से आया आज, तो रास्ते में मैंने देखा तो जगह-जगह कूड़ा जैसा भी लगा रखा है ढेर जलाने के लिए, काफी कुछ अलग ढंग से उन्होंने उसको रखा हुआ है।
जी। जी। हुँ।
मेरी समझ में नहीं आया कि ऐसा क्यों कर रहे हैं लोग ये।
हुँ।
उसको विधिवत चयन करना चाहिए। मैं थोड़ा सा बता देता हूं।
जी, बिल्कुल।
यदि हम इस उत्सव को वास्तव में एक अच्छा रूप देना चाहते हैं तो इसका जो एक नियम है वो मैं बढ़िया तरीके से समझाता हूं।
हुँ।
देखो, हमारे यहाँ पर गांव में, क्योंकि देखो मैं तो देहाती व्यक्ति हूँ, ग्रामीण क्षेत्र का मैं पला हुआ हूँ, बचपन मेरा गांव में बीता है।
जी, भारत गांव में ही बसने वाला देश है।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल। तो वहां हमने बहुत कुछ देखा है। गोबर के छोटे छोटे ना खिलौने बनते थे गोबर के, और कुछ मालाएं टाइप की बनाया करती थी।
जी।
वो मालाएं हमने भी अपने गले में पहनी है, हमारी माता पहनाती थी। और जहां होलिका का पूजन होता था वहां हम भी जाया करते थे, वहां चढ़ा के आया करते थे। बहुत कुछ हमने देखा और वो परंपराएं धीरे धीरे ध्वस्त होती जा रही हैं।
हम्म। हम्म।
तो तरीका क्या है जो सही ढंग है होली का, इसको हम अगर समझ जाएं तो मेरा पूरा देश नहीं, दूर दूर तक जहां तक ये सुगंध जाएगी, जहां तक इसका प्रभाव जाएगा, वो सब समृद्ध होगा। रोग जनित विषाणु सब ध्वस्त हो जाएंगे, किसी भी तरह की महामारी नहीं आएगी।
हम्म।
और वो तरीका क्या है?
जी।
वो तरीका यह है कि जिस स्थान पर आप हम होली रखना चाहते हैं उस गोलाई में उस स्थान को बढ़िया पहले साफ करना चाहिए।
हम्म।
सफाई करने के बाद देसी गाय के, के गोबर, मिट्टी और गोमूत्र, इनसे उसका लेपन करना चाहिए, थोड़ा सा मोटा मोटा।
हम्म।
अब उसके बाद में उसके ऊपर सही स्वच्छ साफ सुथरी लकड़ियां, लकड़ियां भी ऐसा नहीं कि ढेर हमने लकड़ियां जला दिए जाए होलिका मैया, ऐसा नहीं है।
हम्म। जी।
एक विधिवत, बहुत ज्यादा भी ना हो, ठीक ठीक हो। और गोबर के उपले, क्योंकि गोबर के उपले नहीं अगर जलाए जाएंगे <clears throat> sorry, तो इस तरह से जो परमाणु तैयार होने चाहिए, जो ऑक्सीजन तैयार होनी चाहिए, जो सुगंध तैयार होनी चाहिए, जो कीट कीड़ा कीड़ों को मारने के लिए जो तत्व तैयार होने चाहिए गैस में, वो तैयार नहीं होंगे अगर हमारे पास में उपले नहीं है तो।
हम्म।
तो अब क्या करेंगे, उपले भी चयन कर दिए हमने, लकड़ियां भी चयन कर दी, सारी चीजें चयन करने के बाद में अब आपने देखा होगा माताएं कच्चा सूत, सूत भी उसके ऊपर लपेट के आती है।
हम्म।
उसको वैसे लपेटा तो इसलिए जाता था, जाता रहा होगा कि ये लकड़ियां गिर ना जाएं, बिखर ना जाएं, क्योंकि होली जलने से पहले पहले बिखर गई तो ये ठीक नहीं है।
हम्म।
फिर भी होली ये सूत हमने बांध दिया और फिर हमारी जो गांव की माताएं हैं या शहर की माताएं हैं, माता बहनें, वो जाया करती हैं उसकी पूजा करने के लिए। अब पूजा करना, पूजा करें तो पूजा ही करनी चाहिए, इसका बहुत अच्छा महत्व है, बहुत हमारे जीवन को समृद्ध करने वाला है ये।
जी।
तो इस प्रकार से अब ये तो हमने होली चयन कर ली। अब जैसा कि मैंने थोड़ी देर पहले कहा कि अब इस होली को गरीब होली ना बनाएं।
हम्म।
एक तो है कि बस यूं ही बेढंगे तरीके से उसको जला दिया, लेकिन अब इसका हमको करना यही है, जैसा पहले बताया, अपने घर से थोड़ा थोड़ा, मैं मुस्लिम भाइयों से भी कहता हूं, जैन भाइयों से भी कहता हूं, बौद्धिस्ट हैं उनसे भी कहता हूं, क्यों इसको लोक उपकार का पर्व समझें।
हम्म। हम्म।
ये लोकोपकार का है, ये समाज के उपकार का पर्व है, समाज के कल्याण का पर्व है, भाईचारा ही नहीं खाली, ये बहुत बड़ा लाभ देने वाला पर्व है।
जी। हम्म।
तो अब क्या करें, मुस्लिम बंधु भी अपने घर से शुद्ध घी लेकर के आए, ठीक है, थोड़ा थोड़ा अन्न लेकर के आए, थोड़ा सा चावल लेकर के आए और वहां जाकर के उस पर सजा दें, रख दें उस पर।
जी। हम्म।
और या जब अग्नि जले, अग्नि जले तो मैं तो एक बात कहता हूं, क्या है कि मत लगभग 10 से 15 मिनट या तो गायत्री मंत्र बजा करके स्वाहा स्वाहा की ध्वनि उठने दीजिए, ठीक है।
हम्म। हम्म।
जो आपके पास में घी है, सामग्री है या अन्न लेकर के आप गए हैं हवन की तरह से, भाई जला तो हम पहले भी रहे थे, पहले तो टोटली कार्बन डाइऑक्साइड पैदा कर रहे थे जो हमारे पर्यावरण को और हानि करने वाला हो सकता था।
हवन की तरह। हम्म। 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 जी।
हालांकि कार्बन की भी हमें आवश्यकता पड़ती है, परंतु किस एंगल में किस रूप में कितना चाहिए, क्या चाहिए, पहले प्रकृति में बहुत नुकसान हुआ पड़ा है।
हम्म।
लेकिन ये होली जब हमारे यहां जलाई जाएगी तो इतना सारा जब जलेगा अग्नि में, पर एक और काम करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
होली जहां रखी है उसके चारों ओर थोड़ा सा नाली टाइप की बना देनी चाहिए।
जी।
नाली, उसमें उसमें भरे जल, पानी भरना चाहिए।
उसका हम्म।
अब पूछे क्यों भरना चाहिए?
जी।
क्योंकि ये जो जल भरा जाएगा, अग्नि जब जलेगी तो अग्नि जलेगी तो इसमें क्या होगा, ये गर्म हो जाएगा, गर्म होके इसका होगा वाष्पीकरण, भाप बनेगी, और जो भाप बनेगी ये भाप कार्बन को डिसॉल्व करने के काम करेगी, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड जल में घुलनशील होता है, घुल जाता है।
हम्म। हम्म।
और जो हमने ऑक्सीजन तैयार की है, ऑक्सीजन तैयार की है, ये ऑक्सीजन घी के द्वारा, सामग्री के द्वारा, इन अच्छी अच्छी वस्तुओं के द्वारा जो हमने एक सुंदर वातावरण तैयार किया है, जो ऑक्सीजन तैयार की है, वो ऊपर की तरफ निकलेगी और कार्बन को ये रोकने का काम करेगी।
हम्म।
तो ये अगर हम समाज की समझ में आ गया, जनता की समझ में आ गया, तो मैं ये बात कहता हूं, देखो एक गांव में जैसे हमारी छह दिशाएं होती हैं, आप चाहें तो छह दिशा में छह जगह होली जला सकते हैं और एक गांव के बीच में जलाएं,
हम्म। हम्म। तो अलग-अलग ना जला करके एक गांव के बीच में एक जगह लोग मिलकर जलाएं।
बीच में भी जला सकते हैं। नहीं, उसमें मैंने इसलिए बताया कि कुछ लोग अपनी अपनी अलग अलग होली जलाते हैं, तो जलाएं, कोई आपत्ति नहीं।
हम्म। जी। हम्म।
छह स्थानों को चुन लें कि भाई हम पूरे गांव को सुरक्षा कवच दे रहे हैं।
हम्म।
मैं बता रहा हूं इसको सुरक्षा कवच की दृष्टि से, उसमें जितने भी परिवार हैं उनके यहां पर जो सुगंध पहुंचेगी उसकी जलने के बाद, वो पूरा का पूरा गांव सुरक्षित हो जाएगा।
हम्म। जी।
आपने सुना होगा कि हमारी माताएं जो दादियां होती थी ना, पुरानी वाली दादियां, अब की दादी को उतनी समझ नहीं है, मैं आलोचना नहीं कर रहा हूं, ये जो दादी हैं तो ये जल्दी बहुत पुरानी दादी नहीं है।
हम्म। जी।
जो पुराने वाली दादियां थी उन दादियों को बड़ी जानकारियां होती थी।
हम्म। जी।
वो अपने घर में गुग्गुल, लोबान, चंदन और लौंग, जायफल आदि की धुनी दिया करती थी, उसका पाउडर बना करके धुनी दिया करती थी।
हम्म। हम्म।
उस धुनी, वो धुनी क्यों देते थे? धुनी से क्या होता था, नेगेटिविटी यहां से दूर हो जाती थी।
जी।
सील मतलब ये जैसे रोगजनित विषाणु, कीटाणु जो होते थे उनका प्रभाव होता था, वो प्रभाव खत्म हो जाता था।
हम्म। तो जो मकसद है, जो उद्देश्य है, वो ये है कि जो वातावरण में जो भी विषाणु हैं या जो जिनसे बीमारियां पैदा होती हैं वो खत्म होंगी और हमारा परिवेश जो है साफ सुथरा स्वच्छ बनेगा।
बिल्कुल। होली जलने के बाद जब लोग सो जाएंगे, मतलब हमारे यहां तो क्या होता था कि जौ की बाली भूनते थे।
जी। जी। हाँ।
होली होती ना, जैसे एक होता है हमारा चना, चना भूनते हैं तो उसको हम देहाती में होला बोलते हैं।
हम्म, हम्म।
होला, होला, आ, कुछ लोग उसको होलका या कुछ अलग अलग नामों से भी उसको पुकारते हैं।
हम्म।
तो ये स्वरूप वही है सारे के सारे जो नाम आए हैं सब वहीं से चल चल करके आ रहे हैं।
जी। जी।
तो जब प्रातःकाल में आंख खुलेंगी हमारी, ओहो अरे वाह, आज तो पूरे गांव में सुगंध फैली हुई है, इतना बढ़िया,
जी, तो एक खुशबू मिलेगी, एक पॉजिटिव, एक बहुत सकारात्मक ऊर्जा मिलेगी। और जो हमारे त्यौहार हैं उनका उद्देश्य भी यही है, जैसे हम होली की बात कर रहे हैं कि ये बहुत पॉजिटिविटी देते हैं, बहुत सकारात्मक ऊर्जा देते हैं।
बहुत बढ़िया ढंग से। जी। जी।
तो बहुत बार अभी इस समय मौजूदा समय में लोग तनाव में और मुश्किलों में, चिंताओं में जी रहे हैं होते हैं, तो ये जो समय होता है वो बिल्कुल उमंग और उल्लास में भर देने का समय होता है।
जी। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, अभी जैसे मैंने कहा कि भाई पंद्रह मिनट या दस मिनट तो गायत्री मंत्र बजा करके आहुति दे दो, है ना, स्वाहा स्वाहा, अब गूंजने तो स्वाहा की ध्वनियां।
जी। जी।
उसके बाद में जिसको वहीं पर गुलाल लगाना है, नमस्ते करना, गले मिलना है, जो भी ऐसा कर, क्योंकि हमारे यहाँ होता था ऐसे, आपका तो मुझे पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं, वो कुछ पता नहीं चलता।
जी। हाँ।
तो ऐसा ऐसा होता था। उसके बाद अपना तुम नाचना चाहते हो, तुम गाने बजाना चाहते हो, उत्सव वहां पर मनाना चाहते हो, जलने के समय भी कुछ लोग करते हैं, तो वो करो, उसका कोई विरोध नहीं है, लेकिन इसका स्वरूप को थोड़ा सा बदल के ऐसा कर लिया जाए।
जी। जी। जी।
तो ये तो एक कहावत है ना, आम के आम और गुठली के भी दाम, तो इस तरह से होगा।
<laughs> जी, बिल्कुल। और जो हम रंगों की बात करें, होली की बात करें, तो जो मैं बात अभी कह रही थी कि बहुत सकारात्मक ऊर्जा लाती है और बहुत सारे जो हमारे मानसिक सेहत के लिहाज से भी ये त्यौहार, होली का त्यौहार ख़ास तौर पर बहुत अच्छा है, क्योंकि बहुत उमंग, बहुत उल्लास लोगों के बीच में लेकर आता है।
जी। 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 ये जो रंगों की बात जहां तक आती है, मेरी दृष्टि में ये मेंटली ट्रीटमेंट है, फिजिकल और मेंटली ट्रीटमेंट है एक तरह से।
जी। जी।
देखो हमारे यहाँ क्या था, परिवार थोड़ा बड़े होते थे, अब धीरे धीरे परिवार परिवार सिकुड़ रहे हैं।
हम्म।
इस बात को शायद आप भी जानते हैं।
जी।
एक एक बच्चा घर में है, वो भी पिलपिला सा अजीब टाइप का बच्चा।
हाँ। हम्म।
मैं इस, क्योंकि देख रहा हूं तो मुझे अच्छा नहीं लगता।
जी।
पहले भाई होते थे, भाई होते थे, बहन होती थी, पूरा परिवार भरा पूरा एक परिवार होता था। तो क्या होता था, परिवार के घर मतलब अंदर ही उत्सव होता था, भाभियां घरों में होती थी, देवरानी जिठानियां।
हम्म। अभी भी हमारा समाज है जिसमें हम जी रहे हैं, जो हमारे आसपास, क्योंकि हम जनसंख्या और इस तरह की चीज़ों को भी ध्यान में रखकर आगे बढ़ते हैं।
जी नहीं, वो तो ठीक है, बढ़िए, लेकिन कहीं ना कहीं हम नुकसान में भी जा रहे हैं, ये मैं आपको बता रहा हूं।
जी। हम्म।
इस विषय को अभी मैं उठा नहीं रहा, कभी इस विषय पर चर्चा करेंगे तो विषय अलग हो जाएगा।
बिल्कुल। जी।
तो मैं, मेरा कहने का भाव था, जैसे भाभियां होती थी वे हास परिहास करती रहती थी, वो उद्देश्य है कि जैसे घुटन दूर करने वाला हास परिहास होता रहता था, पानी से एक दूसरे को पानी डाल डाल करके खेलते रहते थे, यूं ही बिना होली के भी होली मना लिया करते थे गांव में।
जी। बिल्कुल। जी। हम्म। हम्म।
तो ऐसे सब कुछ होता रहता था। हमारे यहाँ पर जैसे परंपरा जो रही थी कि मैं हूँ नेचुरोपैथ डॉक्टर, मेरा पहले नाम था योगाचार्य डॉक्टर विनोद कुमार शर्मा, ठीक है, मैं नेचुरोपैथ हूँ, प्राकृतिक चिकित्सक हूँ।
हम्म। जी। जी। जी।
तो प्राकृतिक चिकित्सक होने के नाते इस बारीकी को मैं समझता हूँ।
जी।
मिट्टी से होली खेलना चाहिए। मिट्टी, जैसे काली मिट्टी आती किसी के गांव के आसपास काली मिट्टी भी मिलती है, पीली मिट्टी से होली खेलो, मुल्तानी मिट्टी से होली खेलो, अरे त्वचा ऐसी निखर निखर के आती है, बड़ी सुंदर त्वचा निखर के आती है, बहुत बढ़िया।
हम्म। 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 जी।
हल्दी से होली खेलो,
जो प्राकृतिक रंग हैं, जो फूलों के रंग हैं, जिनसे रंग जी।
प्राकृतिक रंग है जी, फूलों के रंग है, मेहंदी है, मेहंदी हम लोग जैसे ट्रीटमेंट देते हैं तो ट्रीटमेंट के समय पूरे शरीर पर मिट्टी का लेप करवाते हैं और ये हल्दी का लेप कराते हैं, कभी मेहंदी का भी लेप करवाते हैं और वनस्पतियां पीस पीस के मिट्टी में मिला मिला करके उसका लेप करवाते हैं।
हम्म। हम्म। जी।
तो हम होली भी अगर इस तरह से मना लें तो बुरा क्या है इसमें।
तो आ, मतलब वही है कि अभी तो बाज़ार में बहुत तरह-तरह के रंग हैं और आ, हर्बल रंग और इस तरह प्राकृतिक रंग भी उपलब्ध हैं।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
और पहले भी लोग रंग जो टेसू के फूल और इस तरह से रंग इकट्ठा करते थे और रंगों का भी एक उपचार कहते हैं कि त्वचा के लिहाज से होता था।
बिल्कुल, हाँ हाँ, क्यों नहीं है। रंगों का उपचार यह है कि जैसे पलाश के फूल हैं, मैं पलाश के फूल के बारे में आपको एक बढ़िया बात बताता हूं।
जी। बिल्कुल।
मेरे गुरुजी अचानक कुबड़े हो गए, कुबड़े हो गए, उन्होंने हलवा खा लिया कहीं पर, खाते नहीं थे, मैं भी बच के रहता हूं, थोड़ा सा सावधान रखता हूं ताकि स्वास्थ्य ठीक बना रहे।
हम्म। जी। जी। हम्म।
तो क्या हुआ, हलवा खा लिया, खाने के बाद में यूं कुबड़े हो गए, कुबड़े हो गए। मैं स्वामी जी क्या हुआ? अरे तू छोड़। मैं कि हुआ क्या है? अरे बोले जब से मैंने प्रसाद खाया तब से तो मुझे ही परेशानी सी हो गई, दो तीन बार खा लिया।
हाँ।
अब उन्होंने क्या किया, फास्टिंग किया, उपवास, पानी पानी पर आ गए।
हाँ। हम्म।
उसके बाद में जो पलाश के फूल हैं, जिससे होली भी खेली जाती थी उबाल करके उसके, तो पलाश के फूल उबाले, उबालने के बाद एक टब में भरे, टब में भरने के बाद उसके अंदर यूँ बैठ गए पैर बाहर करके।
हम्म। जी, जी। हम्म।
आपको बताता हूँ कि तीन दिन के अंदर, चार दिन के अंदर वो कुबड़ापन उनका ठीक हो गया।
जी।
आश्चर्य की बात है ये, मतलब जो कमर झुक गई थी वो झुक ठीक हो गई। इसी प्रकार से जब फूलों के रस हमारे त्वचा पर लगते हैं, आपने देखा होगा कि जो फेशियल कराते हैं, जो माता बहनें अपना जो सौंदर्य कराते हैं, आँखों पर खीरा लगाते हैं, आँखों पर भी कुछ आलू भी लगाते हैं, कुछ अलग-अलग तरीके से कुछ गाजर अपने फेस पर मलते हैं, या जैसे हमने जूस पी लिया तो जूस पीने के बाद में फेस पर हमने काफी चीजों को रगड़ते रहते हैं ताकि भाई दाग धब्बे हमारे समाप्त हो जाएँ।
हम्म। जी। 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 जी।
तो इसी प्रकार से हमारे अंदर से शुद्धि होनी चाहिए।
हम्म।
जब अंदर से शुद्धि होती है तो इसी प्रकार से रंगों के रंगों से जो खेलते हैं हम लोग, एक तो हास परिहास भी हो गया, ठीक है, आवश्यक है, क्यों ना खेले, एक उत्सव भी हो गया, तो एक दूसरे के साथ में रंगों का ये प्रचलन बुरा नहीं है।
जी। हाँ। हम्म। जी।
ये एक अलग ही ढंग का आह्लाद देता है, एक प्रसन्नता देता है, मानसिक प्रसन्नता।
हम्म।
बच्चे बड़े इरिटेट हो रहे हैं, बड़े डिप्रेशन में हैं, महिलाएँ पुरुष डिप्रेशन में हैं, परेशान हैं।
जी। तो स्वास्थ्य से भी होली को अगर हम देखें तो स्वास्थ्य के लिहाज से भी, हमारे मानसिक स्वास्थ्य के लिहाज से भी और हमारे शारीरिक स्वास्थ्य के लिहाज से भी ये जो रंगों का त्यौहार है, ये जो प्रकृति का उत्सव है, ये बहुत जी।
जी। जी। अद-, अद्भुत है, अद्भुत है जी, बहुत अच्छा है। तो रंगों का त्योहार है, बहुत अच्छा त्योहार है, इसको खुल के मनाना चाहिए और जम के मनाना चाहिए बढ़िया ढंग से।
जी। जी।
और अपनी जो परंपराएँ हैं, जो प्राचीन परंपराएँ रही हैं हमारी, ये कोई यूँ ही नहीं है, इनके पीछे बड़े-बड़े विज्ञान जुड़े हुए हैं, लॉजिक है सबके पीछे पीछे।
हम्म। जी।
और हम ठीक है, हम पढ़े लिखे हैं, योग्य हैं, लेकिन जब बच्चों के साथ हम खड़े होते हैं तो बच्चों की तरह से नाचेंगे, खेलेंगे, कूदेंगे, आनंद लेंगे, उत्सव मनाएँगे।
हम्म। जी। जी, तो जैसे कहते हैं कि होली या कोई भी जो हमारे त्योहार हैं वो अ, जीवन में नई ऊर्जा का, जो होलिका हमने अगर दहन की तो मतलब हमने अपनी सारी नकारात्मक वस्तुएँ, अपने आसपास के नकारात्मक विचार, सोच को त्याग दिया और अब हम नई ऊर्जा के साथ आगे बढ़ रहे हैं।
जी बिल्कुल। अब इसमें एक थोड़ा सा रहस्य मैं और बताता हूँ।
हम्म।
रहस्य यह है कि जैसे होली की भस्म होती है,
हम्म।
आपको पता होगा कि वृंदावन में धूली वंदन होता है।
जी।
धूली वंदन होता है, उस दिन धूल से ही वो खेलते हैं।
हम्म।
वो जो होली के जलने के बाद में जो भस्म तैयार होती है, उसमें गोबर आदि इत्यादि कई सारे गोबर का उपले इत्यादि होते हैं।
जी। हम्म।
आपको पता होगा कि अमेरिका में शोध हुआ और काम कर रहे हैं, भारत में भी करते चले आए, लेकिन कुछ गड़बड़ हो गया बीच बीच में।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो क्या हुआ कि हवन की जो राख होती थी या उपले की जो राख होती थी, गाय के गोबर की जो ऐश होती है, भस्म होती है, उसको खा करके कैंसर तक का रोग ठीक हो जाता था।
हम्म।
हम्म।
तो त्वचा पर जब उसका हम लेपन करते हैं या उसको हम लगाते हैं, हवन की राख या कि हवन की राख लगाते हैं, तो हमारे त्वचा के जितने दाग धब्बे झाइयाँ इत्यादि जितना भी होता है वो सब समाप्त हो जाता है।
हम्म। हम्म। जी, तो आ, मतलब होली हर रंग में, हर तरह से और होलिका के लिहाज से, हालांकि मैं ये तो नहीं कहूँगी कि आप किसी तरह से राख का अभी आ, आ, ये आगे बातचीत का विषय रहेगा।
जी।
तो होली को लेकर अगर आप कुछ संदेश देना चाहेंगे हमारे दर्शकों को तो प्लीज़ कहें।
मैं सभी को होली की शुभकामनाएं देते हुए बस इतना ही कहूँगा, होली को बहुत ही स्वस्थ तरीके से, बड़े प्यार से, उल्लास के साथ मनाएं और नशा आदि से जितना बच कर के रहेंगे अच्छा है आपके लिए, क्योंकि हम जीवन में रंग भर रहे हैं, होली के रंग बदरंग ना हो जाएं।
जी।
अपने जीवन को बढ़िया बनाना है और अच्छे ढंग से प्रेम पूर्वक होली का पूरा भरपूर आनंद लेना है।
सकारात्मक ऊर्जा का त्यौहार है और खूब खुशियां और रंग और उत्सव का मौका है। तो आप हमारे स्टूडियो में आए और हमारे साथ ये जानकारियां साझा की, इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
हाँ जी, हाँ जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद। ओम।
तो दर्शकों को भी होली की मुबारकबाद। होली मनाएं, रंगों से खेलें, प्रकृति के ज़्यादा करीब रहें, प्रकृति को महसूस करें। होली प्रकृति का पर्व है। नमस्कार।